जैश्री राम, जैश्री राम, मैं भारती जनता पॉलिटी का जनरल सेक्टरी मेंडर मैं आप से एक जुरूरी मेसेज देना चाहता हूँ पूरे समाज को डीडी सी की एलेक्शन बड़े पूरम तरीके से हुए हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, साई सब ने बोट डाले हैं हम पूरी बलादरी का, पूरे समाज का, भारती जनता पॉलिटी की और से प्रदान मंतरी शिरी निरंदर मोदी जी की और से धन्यवाद करते हैं, दनु हाथ जोड करके दो बाते हैं हमेरे जो जेन में आई हैं, जो अखवाएं उड़ाई जा रही हैं, इनका हमें बहुत बड़ा सक्त दुख है जो डिस्टिक के अंदर ओदे पर बैठे हुए लोग ऐसी बाते करते हैं, कि यहाँ पर किसी ने मदद नहीं की है या किसी ने बोर्ड नहीं डाला है, या हम जीते हैं या हमारे है, उनको ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जो डिस्टिक की हमारी टीम है, बड़ी मजबूत है, तसील लेबर पर हम मजबूत है मेंडर के अंदर चार कंडिटेट हमारे खड़ रहे थे, मनकोर से हाजी करीम और मेंडर टाउन से हाजी मीर महांजी, अडिसे सीता राम जी और बाला कोर से हमारी एक बेटी कड़ी थी मैं परदीब जी का धन्यवाद करता हूँ कि यहां के परवारी थे, उन्होंने बहुत मेंडर की है, यह गल्त बात है, यह कहना के परदीब जी ने मेंडर नहीं की है, यह किसी ने मेंडर की है, हम कारी करता हैं पार्टी जन्ता पार्टी के, परदान मांतरी मोधी जी का एक से भी उन्होंने मेंडर के अंदर बहुत से काम किये हैं फंड्स दिये हैं स्कूल में दिये हैं यहां बर शम्षान गाट बड़े हैं और बहुत सी जगों प्रदीब जी ने सब कुछ देखा है उन्होंने कभी ये बैर बाव M.L.C. होते हुए नहीं रखा है कोई इंदू है क कोई मुसल्वान है कोई सीख है कोई साही है उन्होंने सब को M.L.C. होते हुए एक नजर से देखा है मैं प्रदीब जी का धन्यवाद करता हूं कि आज वह मारे परवारी थे मेंडर के अंदर उन्होंने चार पाइंट होरे किये हैं और हमें बोर्ड मिला है हमारी पॉल्ट लेवर जिरी रिविंद्र रहना जी से जुकुलकशोर शर्मा जी से और अशोक कोल जी से यह बातना करते हैं कि जादर के ना कुछ कहते हुए इसी पर हम विराम देते हैं जैहिन भारत ये जन्ता पॉल्टी जिन्दापाग भारत माता की जै जैहिन